लोको साथे समवाद करेज मेरे मन की सुनो तुम्हारे मन की में नहीं एउने आपना मन मा शुप पड़ू छे आप कहो अने कदाच अमारा मन मा कोई वात होए एना करता आपना मन मा पड़ेली वात ने अमें सामबलिये तो वधू सारू पड़े शके उजरूरी न थी के राजकारण मा होए एनुच दिमाग लोखीत मा चालतू है एक नानो वेपारी दुकांदार बेठ होए छे एना पासेनो आइडिया क्यारे कवधारे उप्यूगी थात होए छे आपसवना आशिर्वाती कॉंग्रेस नी सरकार मा हुँ बैया आप लोगों का थोड़ा आवाज माँ कम करेंगे तो थोड़ा ठीक रहेगा कॉर्णर में वाँ यह मांशो प्लीज तो ए वक्ते में घणा बदा मित्रुने घणा वेपारियो साथे हूँ डाइलोग करतो अने मारो पोता नो अनुबहुँचे के टैक्स ओछो करो अने सरकार ने तीजोरी मा आवक वदी हो यावा दाखला हो चे टैक्स नुँ भरन घटाडो अने आवक वदे वह अपने एक दाखलो अपिश हमारा बाउनगर मा शिप ब्रेकिंग यार चे अलंग शिप ब्रेकिंग यार अने सीएस्टी चार तका लेवात हो तो मने त्याना मित्रोय आवी ने कही हो के शक्तिसी तमें अने बेट अका करो अने तमारी आवक वद से हैं थोड़ी वार हूँ भी मुझा हैं मैं क्यों आओ क्यों वह अई शक्के के टेक्स घटाडो ने आवक वदे मने कही हो के अमने चार तका दंदा मा बीजा साथे टकी रेवा पोसाय अमद न थी माटे अमें फरज्यात चोरी करिये चे दोड़ बेट को करप्शन नो आपी अने बारो बार माल काड़िये चे जे थी अमने चार तका ना बड़ले बेटका मा पड़े जे थी अमें दंधाना कॉंपिटेशन मा ठकी शकिये जो सरकार बेटका करी देशे तो आमें इमानदारी थी पूरो टेक्स भरवानाची अमारे खोटू करवानी जिरूर न थी तमारे आवक ना वदे तो छव मीना पाची 4 तका करी ना अगचे तो आपने सो ने जानी ने नवाय लाग के सरकारे टेक्स 4 तका माति 2 तका करो आनिन ये आवक थ तीये त ये बमऽनी आवक थेग हैं आवक डबल थेग हैं तो आज ये संवाद नी जे मजा hoई चे आ मजा होई चे अमें GST लाववाना आता, कॉंग्रेस पार्टी, केटलो सम्वाद केरो हतो, मने खबर छे, अने एक नाना ना वेपारी मंडलों मार्फत्र जुआतो आवती हैती, नाना मंतरी श्री साथे मीटिंगों करावानों आगरे राखता आता, आमें, एमध बाई पतेल साहिब अपना कॉंग्रेस पार्टी GST लावे तो, अपर कैप ये आपने कही होतु के बने त्यां सुधी, 16 तका जराखी, कदा चेव लागे तो मैक्सिमम अधार तका, अधार तका थी उपर GST 9, बीजीवा था थी GST मा आपना, एकज टेक्स, इल्ले टेक्स नू सरली करना, ने दुनिया बर मात में जो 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 जियां GST छे त्यां, चर्टका, साथ ठका जनरली लेवातो होई छे, पन टेक्स एक ज, इतले वेपारी ने बीजी चिन्ताओं मा था कुट ना रहे, टेक्स ना सरली करन साथे, वेपारी जारे जेकें GST माटे फॉम नी, विधी आते मां राज ना आवे, एनी काल जी, अन्य जियां वेट ना होई, एक्साइज ना होई, जे माँ वेट पन न होई, और एक्साइज पन न होई, एज वस्तु GST मा आवे तो एना उपर टेक्स ना लागो जुए, आग कॉंग्रिस नी पायानी वागता, तमें जे माँ वेट पन नो एज GST नी अंदर लए लेवानी, तमें कल्पना कर जो, जो आज नी तारिके पेट्रोल जे छे एने, GST नी अंदर कॉंग्रेस नी जे गणतरियती एप्रमाणे लेवाईू होथ, तो टेक्स नो स्लेब, बार टका, अधार टका, होथ, तो अधार टका थी उपर ना गयू हो तो अधार टका टेक्स लेवाई, तो आज ए पेट्रोल एक लिटर नू तमने बेतालिश रूपिया मा पेट्रोल मलतू होथ, जो कॉंग्रेस नो GST आयो होथ, आँ अमारू गणी थातू, तो यह वकद केचे ने, कॉंग्रेस GST लावानी हती, कॉंग्रेस लावानी हती, आ आज GST हतो, अने हवे सोचल मीडिया मा नाम आवी कियो छे, GST, एटले Goods and Service Tax नहीं, परन्तु गबबर सिंग टेक्स, आओ टेक्स आवी कियो, ए पिडा छे, अमारी आवाद छे, जे जुदा जुदा लोकों साथे परामर्ष करिये छे, आप बुद्धी जीवी में, समाजनी वच्चे हुँ वाद करू छो, हुँ आपने कहुँ छो, आप एक वखत शान्ती थी विचार जो, कि विकास नी परिभासा शों है शके, एक मुठी भर लोको, अती श्रीमंत थाए, पांच के साथ, करोड़ पतियो, अब्जो पतियो, खर्बो पतियो, खर्बो पति एमनी परिश्थिती मा सुधारोज न थाए, जेने आपने बेलेंस डेवलपमेंट केएचे बेलेंस डेवलपमेंट न थाए, अने लांबा समय शोधी, बाविश्वर सोधी तक आपापा छी, आप कोई कॉंग्रेसे शोधेलो शब्द नो तो, पन जनता ये शोधी ने आप कारण के अखा गुजरात मा तमें जो एक पन नवी एंजिनेरिंग कॉलेज बाविश्वर समा न थी बने, गवर्मेंट एंजिनेरिंग कोई जो, सरकार नी एक पन नवी एंजिनेरिंग कॉलेज ने, सरकार नी नवी एक पन मेडिकल कॉलेज न थी बने, अया घणा कदाच पर एंजिनियर मित्रोर शे। कॉंग्रेस ना शासन मां जो आप एंजिनियर के डॉक्टर थया हो। तो आप सेज अंदाज लगाओ जो के सरकारी एंजिनियरिंग के सरकारी मेडिकल कॉलेज मां अब कितला रुपिया मां एंजिनियर के डॉक्टर बनता आता, कितली फीज हती है नहीं, आजे जोओ तो, एजुकेशन नूँ व्यापारी करण, शिक्षन नूँ व्यापारी करण, एना थी कॉंग्रेस विरोध मां चे, पाया थी जरूरियाद चे सरकारे, सस्तु अने उत्त प्रम शिक्षन आपको चुए, टेलेंटेड गरिप नूँ बालक चे, पने टेलेंटेड चे ने लॉक्टर थऊँ चे, तो ए डॉक्टर थाईशक हो चुए, एंजिनियर थाईशक हो चुए, एंजिनियर थाईशक हो चुए, छेला 22 वरसमा तमे जोजो, एक पन सरकारी अने जे सरकारी युुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु नेज लाविये आ लोकोनो मूर चे अने एमा वापी पाछळ ना रहे एवी विदनती करवाप सव ने आवो चे अपना अनेक प्रश्णो चे GIDC ना प्रश्णो चे नाना वेपारी ने पॉल्यूशन ना इंस्पेक्टर राज ना प्रश्णो चे कितलीक सरकारी जवाबदारी चे हूं मोटा उद्योग नो विरोधी न थी परन्तु मोटो उद्योग नाना उद्योग ने खाई जाए नहीं एनी चिंता सरकारे करवी पड़े नहीं तो उखेवाई चे कि जेनी आखी सोना नी नगरी या थी एने जविकास पुरुष केवो जुए नै अयोध्या सोना नी नो थी पन लंका केवाई चे कि सोना नी यती तो विकास पुरुष एने केवाई पन ना लोकोई ए राजानू नाम पन आजे पाड़ता न थी पोताना दिकरानू नाम रावन कोई पाड़तू न थी शाम आटे कारण के नगरी दूर थी जोओ तो सौना नी लागती थी रावण नी नजिक ना राक्षषो ना महल सौना नाहता है परन्तु नजिक जोईन जुओ तो आम ही लंका नो वाशी त्यंत दुखी है तो सिध्धान्ती चालतो तो रावण नो भाई पन तियां दुखी हतो अने एकला माटे रामे रावण नो वद केरो हतो अने विकास पुरुष्णा कई शेकर अने वापी माँ कोई GIDC माँ नानो कासकेदार कारखेनादार कोई प्रोडक्शन करनारो व्यक्ती चे एनी सरकार चिंता ना करे तो ये साचो विकास न थी कॉंग्रेस नो स्लोगन एचे के नानी GIDC जे बनी चे नानो ने मद्यम उद्योकार चे चाइनीज प्रोडक्ट आवे अने उद्योकार ने मुश्किली माँ मुक्तो होई तो येनू सरक्षन करूँ जो ये असरकार नी चिंता होवी चे अने अमे आप सवना पासे आपना प मुक्र जो अपना सूचनों पन जे हमारा चुटनी डंडेर मालेवान ऊश्यत्याम पन देश हो और काली अम्हारी सरकार बने तो इस सरकार धन संगरा माटे नी नहीं होिद आपना सूचनों माटे काम करती सरकार हो शेती पहांतरियाएं कि राउल गांधी जी पर अमने एज केश कि कल को यहां कांग्रेस की सरकार बनती है तो सिर्फ पावर एंजोई करने के लिए नहीं है अवाम की बात सुनना है अवाम की सरकार होनी चाहिए उनको क्या चाहिए वो करके कैसे देते हो वो सोचना है पावर एंजोई करने के लिए एक सरकार नहीं बनाना है, तो ए रिते जी कोई नाना मोटा प्रश्णों होए, एना माटे भात करवा माटे नी कॉंग्रेस नी सरकार गुजरात मा बने, एमा आपना पना अशिर्वाद मले, एवी विदंती करवा माटे आए राजे, राउल गांधी जी ने सांभलवा माटे, एमनी साथे इंटरेक्शन करवा माटे, आपना पन प्रश्णों होशे, अने, मुझ कवं एनी करता आप अनुभव करशो, राजकोट मा, श्रेष्ठी वो साथे, बुद्धी जी वो साथे, एमने वारतालाब केरो, वडोद्रा मा, श्रेष्ठी वो साथे, बुद्धी जी बुद्धी जी वोव साथे, राजल जी वारतालाब केरो, अने, जारे वारतालाब पोरोथ हैं परेसे इन념 मिद्यना मित्रोई कोई ने पूछता आता, अत्मां अमारी पासे कोई ने आभी हैंने कहता आता, त्यारा हैं कहता हैा, कि आपन कर, भूल हाती, एक खोटी छाफ अहिए एक एवो पारदर्षक नेता नामने दर्शन थेया कि जे माने चे एज बोले चे ने बोले चे ते करे चे एवा एक नेतरुत्वना दर्शन आए एक आम बुद्धी जीवी ना अंदर थी उठेलो वाचे तो आप पन आजे एमने सांभल शो तो आपने ख्याल आवशे कोई दंभ नहीं अमारी भूल होई तो पन एपन स्विकारवाने तयारी कि हाँ ये गलत थे यहां पे हाम पोतानी सरकार मा पन पोतानी थेयली भूलने नितर मानस नी मुटी वात तो एवो मुटी खामी एवोई छे क कि आपने सो आपनी भूलने जल्दी स्विकार करी शकता नथी पोतानी भूलने स्विकार करवानी तयारी अने आपना सवाल हशे नेनो जवाब हशे आपने पोताने एसास्त हशे कि सरलता एकदम सरलता साथे आपनी साथे वात थे आपसो वे खोब प्रेमभाव लागने थी हौल मा निचे उपरवधीच खुर्षियों भरी दिदी छे एमाटे वापीना सव श्रेष्टियों नो सव बुद्धी जीवी नो खोब खोब रदय पूर्वक्मों आभार मानों चुँ अने नवसर्जन गुजरात अप सव न आशिरवाती कॉंग्रेसनी सरकार बने आने कॉंग्रेसनी सरकार नो मुख्य मंतरी जे ममें आजे चुटनी समय प्रचार मा आएवाचिये कॉंग्रेस नो मुख्य मंतरी आज हौल मा अहीं आज बेसी ने आपना प्रस्णों निराकरन करवा म माटे बेसे एव भाव साथे आप सव नो अभार माने विर्मूचु जाहिएं आप सव जानोच चो एवा अमारा प्रदेश कॉंग्रेस समिती ना पुर्व प्रमुक पुर्व विदान सभाव पक्षना नेता एवा आदर्निया अर्जुन भाव मोडवाडिया ने आपनी साथे वाद करो अविननति करूचू आदर्नि सक्तिसिबाई दुक्ति तुर्शार भाव अमारा प्रदाज कॉंग्रेस ना साथियो आने वापी नगर ना सर्वस रेष्टी जनौ आहोलमा त्रणचार वकत तमारा प्रदानी शमक्स वाद करवा हुमाएवो जू आज है मारा राष्ट्री नेता आपना सोवना नेता आवबाना जे अने 2070 नजीक छे त्यारे थोड़ीक वाद मारे आप सोवने करवी जे ओगनी सुने साइट मां गुजरातनी स्थापना थाई मुंबई अने जे अउध्योगी क्रिते जे विक्षित विस्तारों हता है बदा माहराष्ट मा गया आपना भागमा जमीनों, दरिया काठों, जंगलों अने थोड़ा कनाना मोटा उध्योगों भागमाएगा पाटनगर पन आपनी पासे नोतूं सरुवातना 23 वर्ष संगर्षना हता कॉंग्रेस पासे चला 22 वर्षती गुजरातमा कॉंग्रेस नूँ सासन चे पन सरुवातना 23 वर्ष राज्ययनों पायो नाखवानों काम कॉंग्रेस ना भागमाएगा नवी पेडीना लोकों पासे एक वात भारती जंता पार्टी बारम वार करे चे एमने क्यारे जोयू न थे अटले अनुभव भुदकार मां सुखतो इतले अना मगजमा उतरी जाई छे ने गणी भकते हमने पर प्रशनों पूछे छे के तमे लोकों ये साइट वर्ष मां सुखे रूँ कोई एम के चे के सित्तेर वर्ष मां सुखे रूँ हुँ तो गुजरात नी बात करी 57 वर्ष तेयां गुजरात मां एमा 23 वर्ष अमारा भग मां है वह था आप पेडीना लोकों छे 23 वर्ष मां नो था अमारी पहला नी पेडी हैती तमे बदार पर पहला जनरेशन ना प्रोफेशनल के उद्योग का रोज पहलों के b.j.d. पेडीना शक्तिसी बेडा बात वात करता था कि गुजरात मां जेटली प्रा्मिक शाड़ाओँ चे सरकारी प्रात्मिक शाड़ाओँ जे मां मोटा भग आपना अपने पना भग भेनावाँ नं आपना माबाप मी भेनावाँ से बद्धीज प्रात्मीक शाराओं कोंग्रेसे बनावें मद्धीज high school लो सरप्रकारी नी बात करो चों सरकारी बद्धीज कोंग्रेसे बनावे मद्धीज सरकारी medical college सरकारी university हो IIM, IIT NID बद्धीज कोंग्रेसे बने बने ब तमाम बंदरो आजे सरकारी बंदरों छे गुजरात में अंदर 22 स्वरस में एक नतीब बनेऊं बद्धाज सरकारी बंदरों कॉंग्रेस से बनेऊं गुजरात में अंदर जेटली सरकारी उस्पिटलों छे श्टरलिंग निवात मत ही करतूं ये बद्धाज कॉंग्रेस से बनेऊं जिम आपना माबापे सारवार ली दी, एना वड़वावे सारवार ली दी, बताए। जेटला ST-Depo छे, बद्धाज ST-Depo कॉंग्रेस से बनाए वा, बद्धाज एरपोर्ट छे, ये बदा कॉंग्रेस मा शासन मा बेना। मोदी साहिब एक एरपोर्ट बेहजार तेर मा बना भी गया, धोलेरा इंटरनेशनल एरपोर्ट, एनी तकती लागे ली छे तिया आजे, अने तिया एटली बदी फ्लाइट आवे छे, आजे एटली बदी फ्लाइट आवे छे, कि आकास कायम कंजेस्ट अडरी अचे, एक फ्ल कलपसर नी बातों लगबग वावीस वरस्ती सांबड़ू छो, हजी कलपसर नक्साम आएवू न थी, नक्साम आवे पछी जमीन उपर आवे ने बद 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 आवे, नक्सा उपर आएवू न थी, अजी तो तमें बदा समझता आसो, प्री फीजिबिलिटी आवे, पछी प्रोजेक्ट रिपोर्ट आवे, पछी बाकीनू, फाइनचियल क्लोजर ने टेकनिकल डिटेल ने बद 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 बाचे आवे, अब दी बातों चाहिली, गुजरात नी अंदर जेटली GIDC हो छे, 112, एमा थी 101AC कोंग्रेसे बनावी, वापी मा आएवो छ साथी गजगज फूले छे, के एश्या नी सौथी मोट्टा मा मोटी GIDC कोईज गया होई तो एक वापी मा छे, वापी एक नानकडू गामडू आजे एक मोटू नगर थेईयो, अने आ वापी GIDC मा, जे लोको फरस्ट जनरेशन इंडरस्ट्रियालिस्ट छे, एमने पूछ मुझे खोटो होई तो मुचे अंगली करेद मने रोक जो, बदा आजे, अईयां GIDC बनी, आमारा घणा बदा एवाहा से, के जेना माबाप छे, ये उद्योगपती नोता, पन सरकारे प्रसाहन आपो एवक्ते, GIDC माँ अरजी करी एटले प्लोट आइपो, पंदर टका विश्टका भरी ने, साची वाद छे ने, अखो प्लोट, पच्छी तमारे एनी अंदर सेड ने मसीनरी लगावानी हती, तो GIDC ये लोन आप, सस्ता पावने, साची वाद छे कि ने, अज जी एएस एपसी है, GIS, गुजरात इंडस्ट्रियल इंवेस्ट्मेंट कोर्पोरेशन, GIDC ये लोन आप, आमाँ खोटो होए तो मैं खेजो, हवे आप बनने कोर्पोरेशनों भाजा पे मारी ने, बंद करी दिदा, बंद करी दिदा आज के ने, पंचोते टका लोन आपे, पचीश टका आपे, इंडस्ट्रियल आपनों जे जमीन नो प्लोट छे ये सस्ता भावे आपे, विजडी नो कनेक्शन तयार आपे, अने कोवमन इंफ्रस्ट्रक्चर उभू करवा माटे आप वी आईये ना होल सहीत नी बद्दीज फैसिलेटी कोंग्रेस ना राज मा मड़ी, उखोट तो होई दो मने रोख जो, अब बद्दू एना वखत मा थो, अने एना वखत माज आप बद्दीज फाली फुली इंडस्ट्रियों, कोई M.O.E.U करवा क्या है गया ने, कोई एक पन वाइबरेंट इन्वेस्टमेंट समीट थया नहीं, थयो तो एक है, अब आइबरेंट इ 200 करोण नू M.O.E.U, 500 करोण नू M.O.E.U, 5000 करोण नू M.O.E.U, टोटल आठ माती साथ इन्वेस्टमेंट समीट थया, वाइबरेंट इन्वेस्टमेंट समीट, एमा 84 लाख करोण रुपया ना M.O.E.U थया, केटला? 84 लाख, अने हिंदुस्तान नी RBI ये जे करंसी चाप पीछे, ये हमना नोट बंदी पची खबर पड़ी के करंसी नी टोटल वेलियू चे 21 लाख करोण रुपया नू इन्वेस्टमेंट करी दिदू, अबे आकडा बार पाड़वानू मन करी दिदू, अब मने हैं कियो के आ साइद आवा पची कई मोटी इंदस्ट्री वापी म आवी, कई मोटी इंदस्ट्री गुजरात मा आवी, विश्वनी सौथी मोटा मा मोटी रिफाइनरी, सौथी मोटा मा मोटी, जामनगर मा पादर मा बनी, त्रन लाख करोड रुपया नू एकज रिफाइनरी मा इन्वेस्टमेंट थयू, कईू MOU करवा गया था, बीजी रि करवा एठना माटे बोला होता था, के साइब ने बद्धा एम किये के आव प्राइम मिनिस्टर यान माटिरियल छे, एक चिठी आपी देवानू, बोली जावानू, साही करिन वया जावानू, पाची कोण पूछे के मेर मूरी रोखान खेरू छेक नतिकरू कोई साब गुजरातनी साड़ाच्छा करोड़नी जनता के बद्धाज आकड़ा सास्त्री हो ना थी, का बद्धू याद राखिया, तो मने थोड़ो अमारो वी विशाई छेला में याद राखिया ने बेठा छे, और तमे समझी सको छो एक लो बोलू छो, मने तरह बद्धू बोलव शुरत ने सांगाई बनावी देवानों ने, जामनगर ने पैरिस बनावी देवानों वडोदरा ने वेनीस बनावी देवानों बदाई ले। के वरस पहला उसों बोली गयो तो इक कोई इसाब किताब करवा वाड़ू कोई छेजनें अनि एकलो बदा मारो चलावानों नवी बस्तुनों कि जुनूं बदा बुलेत जाएं कोई हिसाब मागवा जाएं अन्हें आई सब किताब आजनों नहीं मानसना मगजनी साथे नहीं जे रमाते लोकों ने फावे छे ये तो अधभूत छे अत्यारे छे जीएश्टी नी वात साइड कोई दिवस नहीं करें गुजरात मावी ने कानके शक्ति सी भाए कि दो एम बदा एम मानस के हरो आ तो गबर सिंग जे ओर टेक्स ही गिए जीएश्टी ना कोई विरोधी छे तला माटे ने पाण एमारी मुस्केली सामें बेसी सामडी नीनी टाय में निकाल थे जोगो जी कोंग्रेस नू सासा ना तूं टेक्स कोंग्रेस नू राज हतूं त्यारे अमारे अटलू हपतो देवो पड़तो तो क्या अटला पईसा देवा पड़ता ता अने हुआ जे चाती ठोकी ने कहूं छूं कि एक पन इंदस्ट्री यही नथी कि जेनी पासे भाजपना फंड नू उगराणू नाए वोई कि यहना उ सीरे में एक एसोसियेशन नो प्रमुक कलेक्टर यहने कयूं के साइब नू सदभावना उपवास छे एले तमारे पांच करोड जमा करावी देवाना पहलो के माराथी बंसे नहीं में हमना तमने चो करोड रूपिया बीजा प्रोग्राम ना उगरावी नाए पाच एटले यहने जे एना एसोसियेशन ना होदेदार हो था चो जना उपर दरोडो पैडो और चो जना ए राजी नाम आपी और बीजो प्रमुक बनावी थी तो और यहने उगरावनों करी नापी थी गुजरात ने अंदर कोई इंड़स्ट्रियाल इस्टेम ना किये के 22 स्वरस पहला कोई सवाल अजन न वुद्र्यरर इस्वरस पहला कोंग्रेशना कोई Receber disp corruption करतो होई और सुल्तेम लाज फिर्हुए यह माने नी कोई जीवाउन न वहले एक करप्सन नीचे ना लेवल है छुपू छुपू टेबल नी इंदर खुणा थी बाज क्या जही ने लेया वे यह नो तुए मून न थी कर तू हो यह हो पर कलेक्टर ने डीएसपी आवू करता हो यह वात मा कोई मानवाने कारण नो तो वडीलो ने कोक ने पूछी जो जो क करता ख़र कोई दिवस के आई हवे अत्यारे अत्यारे तो शिष्ट आचार थेग्यों सौथी एफिशेंट अदिकारी कोण तो के दिल्ली वाडा साइब ना अने गांधी नगर वाडा बेन ना के पछी भाई ना आवे भाई आईवा पहला बेन अत्रा के नी पहला साइब अब बद्धाईना प्रोग्रामों सारा मा सारा करी दिये ए एस सारा मा सारा कलेक्टर एने बद्धूज उग्राणू करवा नी छूट एनी कोई फरिया दारा सब्य ना करे तो इसांबडवानी ने एना दारा सब्य नू काई ना आवे रजानों प्रतिनी दी गणाए अंब कोई आवे नी तो जे पहलू थतो ही थाए पड़ानू चाहिलू सू करवा तो कहानी कोई चर्चा थाई नी चर्चा से नी थाई चुटणी आवे टले मिया मुसरफ नी थाई पाकिस्तान नो एक माथ हूं लही जाए तो दस माथा नी थाए अरे सरकारों यह ना प्रकिस्तान हुम लोग करें तो यह नहीं सामें जवाब देवों जोए त्रासवादियों आवे तो इना गोड़ी यह मारवाद जोए चूटनियों आवे त्यारे त्रासवादियों सुकरवा लेया वो भैं यह वक्ते शुकरवा आवे अन्य एक बेत्रण मुद्दाव तो वेवाद छे का जे चालीस वरस थी हूँ जैन मोते दिश्तित साम बढ़ो जो क्यों कशम राम की खाते हैं मंदीर वहीं बनाएंगे तारीख नहीं बताएंगे चुटनी आवे अरले में ले आवी सो बद्दाच तारीख नहीं बताएंगे उसके दाएंगे कोमन सिविल कोड ट्रिपल तलाक अब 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 द्दा मुद्दाव ले आवे बई आब अधानी इंदर सुधारा थवा जुए सुप्रीम कोट चुका दो ले वो में आउ काई रहो हमा कोई वांदो न थी पन वगर तला के बाहर राखता हो यहनु पूछो ने को अग दिवस के कोई करूँ जुए आपने तो के साहिब ने उकेवा एद नियामा रा थी आभी बधी वातो आने पची 373 मी कलम नाबूद करी ना खो कौन रोके छे तिया रे तमारी सरकार छे तिया तो दी 373 मी कलम मा आकरा मा आकरी पार्टी अती मेह भूबा मुक्ती नी एने पार्टी आरे महुबत करवा में डाती आरे बधु सालो लागवा में नुआ मैस जालतू साइभय वगर अमंत्रने तल लाहर नी अंदर गया यह नू काई ने डोक्टर मनमौ़ाण सिंह कोई दिवस गया नहीं, दिवस आमंत्रन कोई दिया है पूँ नहीं, कोई दिवस ए त्याह गया नहीं तो हम किये प्रचार एकलो बदो चाले के नी बात पुछो माया मुड मुद्धा उने बुला भी दई अन्य जे मुद्धा साथे प्रजा जीवन ने काई लेवा देवा न थी मुड मुद्धा क्या चे तो के गरीब मनस ने एने सस्तु शिक्षन मड़ू जीए अने सस्ती सारवार मड़ू जीए अब फंडामेंटल मुद्धा वेपार दन्ता हुए तो यह वेपार एरिया हुए ने इंदर राजा हुए वेपार करतो हुए इस चार दिवालनी वच्चे राजा हुए तिया अभी न कोई एने तरासा पी जाए नहीं नोटी साप पीओ जे करवों इकरे पर तिया अभी नमाथा कुट नि करवों जी अत्यार है तो बद्धा ने भिखारी बनावी देवानी गुलाम बनी बनावी देवानी प्रभुरूती चाले छे एनी सामें आवाज उठावे एले नो धनोथ पनोथ काड़ी नाखवन जु ही बनावी देवानों एनी साथ पेड़ी सुधी निकंदन काड़ी नाखवानू आब अधी प्रवुरूती चालती थी यहले हवे बदाये समझ जो मारू केवानू ही छे कि तमने एम लागतू हो एक कोंग्रेस ना राजमा अमें धंदो रोजगार अमारो मजबूत थयो बेप करवाये बाचे आवों लागतू होए और तमने एम लागतू होए कि आमा हेरान थे आछे तो भासर तो आना करता हमिद्धा पच्चन साथ गणू करे पड़े न कोई दी मत ना आपाए नि फिलम जो आजवाये बदाए और आनी बरोबर केसेट पांच वगत जोई नाख जो तमारा जीवन धोरण ने सुधार एवा मुदा ने नजर मा राखी अने मत दान कर जो आ नकली मुदा हो छे दर वरसे आवतार एवाना एनो नकली मुदा हो एडले क्यो हो हिंदू मुसल्मान नो मुदा हो एनो नकली मुदा हो बारत पाकिस्तान नो मुदा हो एनो नकली मु क्यों तो इना चुटणी मट्रियल नो कमण नो भाइस कार करो तमें अब अधी बातों छे तमें विचार करी ने आवक्ते समझदारी थी काम ले जो विननती साथ है अब सवनों आभार जैहिं जैवार आप सब यहां पे आप में इसे बहुत सारे यहां पे पाश्च मिल गया तो आप छे बज़े से इंतजार कर रहे थे और अब इंतजार की घड़ी खतम हो चुकी है बहुत ही जल्द हम सब के बीच राहुल जी आ रहे हैं और अपनी बात आप सब के सामने ना सिर्फ अपनी बात रखने ना सिर्फ अपकी ना सिर्फ मन की बात करने पर आपकी दिल की बात सुनने आप सब के बीच आ रहे हैं बहुत ही अखिल भारतिय मैला कॉंग्रिस की अध्यक्ष शुश्मिता देव जी और जो MPB है सिल्चर से वो हमारे बीच हैं AICC सेकेटरी हर्षवर्दन जी जो प्रभारी है इस शेत्र के और MLA है वो हमारे बीच पधारे हैं सिदार पतेल जी अशोग गैलोज जी भरत सिंग सोलंकी जी श्री एमद पतेल जी झाला है आ रहे हैं मैं आप सब को बताना चाहा रही हूं कि मंच में आप सब के बीच शुश्मिता देव जी जो अखिल भारतिय महिला कॉंग्रिस की अध्यक्ष है और MP है सिलचर से वो है शक्ति सी गोहिल जी हर्श वर्दन जी श्री ऐशोग गैलो जी जेनरल सेकेटरी आई सी सी के सर श्री ऐमत पतेल जी बरत सिंग सोलंकी जी अर्जुन भाय मुडवारिया जी CLP लीडर राठवाज जी आप सब के बीच पदार चुके हैं सिद्दार पतेल जी श्री राजु जी जो AICC SC सेल के चैर परसन है वो भी हमारे बीच है और तुशार चौदरी जी आप सब के बीच है मैं मंच को बताना चाहूंगी सिर्फ पहले ये जो कारिक्राम है जो आपके बीच जो बैठे हुए सब है वो इंडस्ट्रिलिस्ट, ट्रेडर्स, प्रोफेशनल्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स, टीचर्स, चार्टिड अकाउंटेंस, बिजनेस पीपल फॉम वेरियस सेक्टर्स वो आप सब के बीच बैठे है और पाँच बजे से आप सब के राह देख रहे हैं उनको पता है और सर बात ये भी हो रही थी जब मैं SPG के एक भाई से बात कर रही थी मैंने कहा कि प्रोग्राम इतना लेट हो रहा है पता नहीं इंडस्ट्रिलिस्ट भाई लोग है हमारे उनका वक्त बहुत किम्ती है तो उनोंने कहा कि उनको पता है कि वो इंवेस्टमेंट कहा करते हैं जब इंवेस्टमेंट सही जगह पे करते हैं तो उसी का नतीजा है कि आप सब के बीच यहां के वापी शेत्र के उमरगाउं एरि बैठे हैं, मंच पे बहुत ही जल राहुल जी आ रहे हैं, जो रिस्टेप्शन लाइन अप है क्योंकि यहां पे हमारे कोई कॉई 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 भाई नहीं बैठे हैं और उनकी भी इच्छा थी कि वो अपने नेता से एक बार मिले, तो सिर्फ दो मिनिट वो उन सब से रिस्ट एक लाइन अप है वहां पे, जहां पे पहुत सारे पददिकारी जो हैं आपके शेत्र के, वो सिर्फ वो उनसे नवस्ते करते हुए, उनसे मिलते हुए और उनमें जोज भरते हुए, वो अंदर आने वाले है अभी. और आप सब से, ये आज खुली छूट है कि आपको जब तक सवाल जवाब करना है, क्योंकि आप भी काफी देल बैटे हो, आपको जब तक आपका मन संतुष नहीं हो, आप यहां पे बैटके अपने सवालों का जवाब आपके लीडर से ले सकते हो. हलो, हलो. झाल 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 आप सब के बीच राहूल गांदी जी आ चुके हैं राहूल जी मैं आपको बताना चाहूंगी कि यहाँ पे जितने इंडस्ट्रिलिस्ट, बिजनस परसन्स और ट्रेडर्स, चार्टिड अकाउंटेंस, लॉयर्स, वो सब आपके यहाँ से करीबन पांच से साड़े पाच बजे से इंतजार कर रहे हैं और यहीं पे आपके लिए वेट कर रहे थे अब मैं आमंत्रित करती हूं मिलिन देसाई जी को कि वो आपका स्वागत करें आज के कार्याकम के लिए पदरे हुए हमारे लोग प्रिय ओल इंडिया कॉंग्रेस कमेटे के वाइस प्रेसिडेंट अधरनी राहूल जी हमारे वरिष्ट निता अधरनी एहमद बाई जी अधरनी गेलोट साहिब हमारे PCC के अध्यक्स अधरनी बरत बाई मंच पर विराजमान सब कॉंग्रेस के नितागन और यहां होल में बेठे हुए वापी के आप सब सेश्टी जनों भाईयों और बेहनों आज का दिन वापी के लिए इत्यासिक दिन है आज राहूल जी हम सब की बीच उपस्ती थे राहूल जी वापी जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा इंडिस्ट्रियल टाउंसीफ है यहां देश के हर कौने से हर प्रान से लोग आकर बसे हुए है और इसलिए वापी को हम मिनी इंडिया भी कह सकते हैं ऐसे वापी में आज की आपकी उपस्तिती हम सब को आनन्दित कर रही है मैं आपकी बीच ज़्यादा समय ने लेते हुए आप सब का एक बार फिर हर दिक स्वागत करते हुए आगे का पोग्राम के लिए मैं संचालन के लिए तुसार भाई को आमात्रित करता हूँ नमस्कार गुडिनिंग एवरिबडी आएम डॉक्टर तुसार चोधरी यूर होस्ट पर टुडे अमने बदाने नवाई लागी आसे क्या बई राहूल गांदी अमने बदाने क्या मड़वा मागे शें एमनी पासे तो कोई सत्ता न थी गुजरात में एमनी सरकार न थी देश में एमनी सरकार न थी मानी लोगे अमारा प्रस्टनों भी छें अमारी रजवातों भी छें तो ये अमने सू मदद रूप थाई सक्षें वो बजाने प्रस्नत है वासे पांड राहूल गांदी साथे दस वरस संससभी अरह वाचूं एक पस तुम कही सकीस कि इस गूड लिस्नर अने जे सांबडे छे अमने पी घणिवार बोलावे चार्टार कल्लाक अमारी साथे चर्चाओ करे विजा लोकों साथे चर्चाओ करे एने कई रीते मदद रूप कांके मननी वाद केवी बहुत सहली शे पन विजाना मननी वाद सांबडवी ने वादनू मा एनी समस्यानू घ अभिगम नियु एक वाद करीश, नर्मदा भीद नी समझ या थी तम्हें बता जानकार छो, एक समय ये वो हतो के वापी थी कोई घांदीनगर गई हुआ तो नर्मदा ब्रीज क्रोस करे पछी घरे पहुन करे कि मुँ आजे घरे जमी से, कांके ने खबर अधने ने खबर कर चे नर्मदा भीद भई नो आँ अमारो प्रजा लक्सी अभिगम अतो के आटला बदा लोकवनी समस्या नो तातकालिक उकेलावे एना माट एक वीफीफी प्रोजेक्क मा आई जदा अमें बजेट मा जोगवाई करी, अब एट जोगवाई करे आपाछी ब्रीज बनी गि जाना किये क्या केवु किदू छे के जे डेस नो राजा वेपारी एनी प्रजा भिखारी, आज स्थिती मा आपणे जई रियाचे त्यारे, आपनी वच्चे वदू समय ना लेता, मानिया प्रदेश प्रमुक्स्री ब्रत सिभाईना अमंत्रिक करीश केमनी बेवात ही है देश ने नवी दिशा आपवा वाळा एवा नेता कि जे लोकोंना मन्नी वात सामळे छे एवा परमादर्णिया राहूल जी, परमादर्णिया एमत पतेल जी, परमादर्णिया अशो गेलोज जी, मोन सिभाई राठवा, सव आगिवानों, और वापी ना आप सव सज्जनों और सन्नारियों, तमें खूब राह जोई, खूब दैर्यती बेठा, इमाटे खरा दिल थी, खरा रदे थी, मुँ आपनों अभार मानूँ छू, आपने एक एवा मोड पर आवी ने उभाचिये, कि द्यारे समाजना बधाज वर्गना लोकों विचार करता थाया चे, 22-22 वर्ष्थी आपने राजितों जोई उच्छे, पर साथे 22 वर्ष 25 ये माटे आपने विचारीने निर्णे करवो जोई है, एवो आपने सवने लागी रहुचे, राहुल जी आखा देश माँ फरे चे, लोकोंने मले चे, लोकोंनी वाद सामबले चे, और मने लागे चे कि वह बहुँ लामी वाद नहीं करता, राहुल जी ये आपनी वच्चे थी, वह आप सोनो आपार धन्यवाद, जय हीन, जय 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 गर्वी गुज़राद, राहुल जी आपकी अनुम्मति से मैं पहला प्रस्ण पूछने के लिए, एसेस सरना जी, जो की वापी के जाने माने इंडेश्ट्रालिस्ट है, उनको मैं आमंत्रिक करता हूँ, नमस्कार, नमस्कार जी, राहुल जी मैं अपॉलिटिकल इंडेश्ट्रिलिस्ट हूँ, और मुझे फर्स टेम ऐसा मुका मिला है कि हमेशा क्या सुनने को ही मिलता था, आज कोई सुनने वाला भी आया है, दूसरा है कि सभी कहते हैं कि 2014 के राहुल जी में और 2017 के राहुल जी में जमीन आस्मान का फरक है, और मैं इस बारे में सोच रहा था, लेकिन 24 गंटे के अंदर आपने उसे प्रूफ करके बता दिया, the way you flew back to library, attended, मानवता के ध्यान में रखते हुए, आपने उनके दुख और दर्द में भी आप पहुँच गए, और आज इनके साथ भी आप हाजिर होगे, यह बहुत ही डाइनमिक लीडर की एक कुड़मता है और एक निशानी है, और इसके अंदर से मालूब पढ़ता है, you are sharing and caring, caring वहाँ पर पहुँच के care करने के लिए, और sharing के लिए आप यहाँ पर आगे, So we need a people like sharing and caring that is there. Now coming to the actual question, this is regarding GST, GST को actually जो विश्व के बड़े एकनौमिस्ट माने जाते हैं, मनमोन सिंग जी की देन माना गया है, और यह बहुत अच्छा 130 कंट्री में भी लगाया गया, और यह Congress की एक आइडिया था, शुरूर से, 2006 से शुरूर था, और उसके बाद काफी changes हुए, विरोध पार्टियां विरोध भी करती रही, फिर नई सरकार आई है, उस सरकार ने इसे आगे और बढ़ाया, सब से, सब प्रोग्रम आप ही के था, आप अगर देखेंगे न, तो सब, there are so many changes in the name and ultimately, but, इसको जो उन्होंने आगे बढ़ाया, मेरा क्वेश्चन अब यह है, कि, when they started in 2014, again, and they took also three years to implement it, at that time when the discussion were going on, all the state finance ministers were involved, all the 28-30 state minister and union territory, and they have given the, their agreement on this, and at the same time, there was negotiations and discussions and, you know, advices being received from opposition parties also, and everyone has put in their input, and the amendments were also given by the opposition party, Congress, everybody, and they were considered and ultimately, you know, a consensus was made, and, यह, लोकसभा ने, राजसभा ने, इसे पास कर दिया, और एक विधायक और एक कानून बन गया है, बरावर है न, अभी, इस कानून का, अगर इसे, आपने, बड़ा ने अच्छा नाम दिया है, गबबर सिंग, टैक्स का, तो यह क्यूं दिया है आपने, इस सब के बाद मैं आपको थोड़ी, इसको थोड़ा लेंथ में जवाब दे, आहां दीजे न, दीजे, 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 देखिए, जी एस्टी, काफी देशों में है, जी एस्टी का सेंट्रल आइडिया, वन टैक्स, मतलब, टैक्स को सिंप्लिफाई करने के लिए, एक टैक्स हो, वाट इस बिएंप्लिमेंटेड इन इंडिया तोड़े, इस नॉट अजी एस्टी, बिकॉस अजी एस्टी के लोगने है वन टैक्स ब्रैक्ट, आप किसी भी देश में चले जाए, कुछी दिन पहले सिंगपॉर के एक मंत्री आए, मुझसे मिले, पाँच लेयर के जी एस्टी कैसे हो सकती है, तो टेक्निकालिटी अगर आप सुनना चाहते हैं, तो जो आज हिंदुस्तान में इंप्लिमेंट हो रहा है, इस नॉट अजी एस्टी, बिकॉस जी एस्टी रिकॉर्स वन टैक्स रेट, शुरुवात हमने की थी, यह हमने BJP को बोला, पार्लमंट में बोला, मोधी जी को बोला, जेटली जी को बोला, और हमारी जो रिजिस्टन्स थी, वो इस बात पे थी कि आप अगर जी एस्टी इंप्लिमेंट करना चाहते हो, तो आप जी एस्टी इंप्लिमेंट करो, जितने आप slabs बढ़ाएंगे उतनी complexity बढ़ेगी उसमें उतना arbitrary nature बढ़ेगा GST का idea क्या है कि सब चीज़ पर 18% tax हो गया Singapore में 7% tax हो गया उसके बाद कोई सवाल नहीं है अब यहाँ पर पूरी बात बनेगी कि कौन सा item किस bracket में जाएगा उसमें बड़े arbitrary decision होंगे दुकांदार को यह नहीं मालूम कि जो चेवडा होता है उसमें काजू का क्या rate है पिस्का क्या rate है बदाम का क्या rate है उसमें जो चावल जाती हो क्या rate उसका क्या rate है तो यह actually GST नहीं है हमारे उपर बहुत सारा pressure डाला गया और end में public expression भी था कि वो GST चाते थे तो हमने eventually बात मान ली बगर Congress Party यह GST को implement नहीं करती पहली बात यह थी दूसरी बात थी कि हिंदुस्तान में अगर आप कोई भी काम करना चाहते हो यह छोटा सा देश नहीं है अगर आप कोई भी काम करना चाहते हो नैशनल लेवल पे आपको उसको टेस्ट करना पड़ेगा एक बार नहीं दो तीन चार पांच दस बार हमने चितामरम जी को परस्नली मनमोहन सिंग जी ने कॉंग्रेस प्रेसिडन ने भेजा अरुन जेटली जी के पास और यह मेसेज दिया कि देखिए आप प्लीज कृपया करके यह कॉंग्रेस पार्टी की बात नहीं है आप हृपया करके अगर इंप्लिमेंट करेंगे पहले पाइलट प्रोजक्ट की बेसिस पे करिए थीन-चार महीने के लिए इसको टेस्ट की जीए अरुन जेटली का बेसिक जबाव आया mind your own business directly नहीं बोला मगर वो feeling दे दी कि भाईया देखो आप लोग सरकार में नहीं हो हम सरकार में हैं बारा बज़े हम करेंगे तो problems दो हैं और आप देख ले न GST के structure में problems हैं और इसको change करना ही पड़ेगा इस format में GST हिंदुस्तान में नहीं चलेगी और दूसरी बात जो इन्होंने implementation का तरीका approach apply की है इससे चोटे mid-size और छोटे लोग हैं उनको बहुत जबर्दस damage हुआ है तो ये हमारी दो differences थी उनसे overall we are for simplification overall we are for one tax rate overall we are for capping the tax rate at 18% I will also tell you Arnath मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ अगर Congress Party के सरकार national level पे आएगी तो हम GST को reform करेंगे क्योंकि हम हम इस बात को मानते हैं हम इस बात को मानते हैं कि इस form में GST नुकसान दायक है और बिना इसके structure को reform किये फाइदा नहीं होगा GST से बहुत फाइदा हो सकता है मकर बिना इसको structurally change किये नहीं होगा GST एक और बात है हिंदुस्तान में अगर आप GST जैसी चीज़ लागू करेंगे तो ये जैसे आपने negotiation शब्द यूज किया ये बहुत बड़ा गहरा negotiation है ongoing negotiation है और ये एक प्रकार से एक process है ये event नहीं है कि हमने 12 बजे कर दिया हो गया काम इसको fine tune करने की जरुवत है इसको थोड़ा shape करने की जरुवत है उसमें approach ये होनी चाहिए कि जनता को दर्द हो रहा है businessman को दर्द हो रहा है सुने और correct करें continuous corrective action ये approach सरकार की नहीं है सरकार की approach है देखो हमने कर दिया है 12 बजे announce हो गया खतम कहानी अब गारी चलेगे उससे भी बहुत damage हो रहा है क्योंकि अगर अगर अरुन जेटली जी open mind के साथ लोगों से बात चीट करके input लेकर उसमें corrections डालने की कोशिश के हैं तो करें तो काफी improvement आ सकता है but approach approach event based सी है अब मैं आवंतरित करूँगा मुकेश सिंग राटपूत को जो सिक्सा से जुड़े होए आप कौनसी इंडिस्ट्री में काम करते हैं chemicals good evening sir a very warm sorry एक second मैंने एक बात नहीं कही शुरुआत में मैंने कह दीने चाहिए थी जैसे आपने कहा अमेथी में राइवरेली में लोगों की डेथ हुई काफी बड़ा एक्सेडन हुआ तो मुझे जाना पड़ा तो इसलिए मेरा पूरा प्रोग्राम का शेडियूर डैमेज हो गया और आपको यहां पांच बजे से बैटना पड़ा तो इसके लिए मैं आप से माभी मांगना जाता हूं जाता हूं कि आपको कश्ट हुआ और आपको नहीं थोड़ा वीट करना था हूं आपको कश्ट हुआ आपको डिस्टर्ब हुआ आपका समय भी किमती है तो आपको यहां मतलब तीन गंटे बिना कुछ किये बैटना पड़ा तो इसके लिए अपॉलोजाइस करता हूं आपको करता हुआ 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 आपको करता ह करेंध एक है नगलो नमोचिक जरॉटकार श्रोट्सार नगलो रॉटाना है व्यावराइ ठॉट्र श्रीज था ट्राषिश्ट टॉर्यों है don't you think that the level of the teaching or everyone is running after teaching teaching their parents are worried teachers are worried everyone is providing, but somehow we are lost the main motiv, maybe teachers are overloaded of extra curricular works like election duties or somewhat like that, adhoc basis contract basis teachers are coming and what about the mushrooming of these private schools somehow like that is not simple and easy accessible education for the common man actually I had planned a lot I will give you what I think about this मैं आप से एक सवाल पूशना चाहता हूं Hindustan के जो सबसे बहतर education institutions हैं higher education के वो प्राइवेट है या सरकारी है सर अगर आप किसी से भी पूचें number one is IIT and उसका कोई contest ली कर सकता है और वो सरकारी है वो प्राइवेट नहीं है प्राइवेट इंस्टिउशन भी काफी अच्छे हैं बट जो main main जो institution होता है जो मतलब जिसके लिए सब लोग aspire करते हैं वो सरकारी है सरकार का काम प्राइवेट लोगों को competition देने का है अगर आपने पूरा का पूरा education sector प्राइवेटाइज कर दिया उसमें profit will become the only motive automatically और आपकी quality नीचे जाएगी सरकार को public education system high quality का चलाना चाहिए और उसके competition में प्राइवेट लोगों को education system में भाग लेना चाहिए अगर आप top quality के institution सरकार के side से नहीं बनाएंगे तो आपका education system quality का कभी होई नहीं सकता है और ये सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं है आप कहीं भी चले जाएं pure profit motive के जो education institutions होते हैं उनका performance जो non-profit के basis पे चलते हैं उस level का कभी होता ही नहीं तो government's job is to support basic low cost education of high quality and then after that अगर आपको private space देनी है आप private space दे सकते हैं उसमें IIT हो उसमें bits पिलानी भी हो गुजरात में problem ये है कि 90% higher education को आपने privatize कर दिया 15,000 public schools आपने बंद कर दिये तो आपने जो main education system की backbone है उसको तोड़ दिया है अगर वो आप करेंगे तो आपको quality कभी मिल नहीं सकती है तो ये ये एक बात है दूसरी बात है कि education health care में सरकारों को पैसा देना ही पड़ता है ये future का investment है तो हिंदुस्तान में जो education और health care का जो expenditure है public expenditure वो कम है और उसको increase करना चाहिए ये overall मेरी position है आकरी बात हमारे जो higher level के institutions है उसमें IIT है IIM है वो world class के institutions है आज 21 स्रताबदी में 21 सेंचरी में university is not a knowledge only a knowledge transfer institution it is a knowledge network मतलब अगर आप modern 21 सेंचरी की university को देखें it is connected to the whole world it is connected to the business system it is connected to the chemical industry and it is interacting continuously with all the industries हमारे जो systems है उनमें ये connectivity नहीं है तो IIT is a exceptional institution but IIT has to become a knowledge hub it has to become a knowledge system that is connected with the whole world then it will compete with Harvard University with MIT with all these institutions and that it can be done उसमें आपको autonomy देनी पड़ेगी जो teachers हैं IIT के जो leaders हैं उनको आपने आपको थोड़ी freedom देनी पड़ेगी सरकार के जो पकड़ है उसको थोड़ा लूस करना पड़ेगा हो जाएगा काम और उसके बेसिस पे दस पंद्रह ऐसे इंस्टिटूशन के बेसिस पे आप world class higher education system तियार कर सब्सक्राइब Thank you sir, thank you so much Now I would like to invite Dr. Praphul Mehta who is a general surgeon and running his private hospital Dr. Praphul Mehta आपको पानी पानी मिला? कुछ मतलब refreshments मिली? नहीं, बिलकुल नहीं रावल जी Good evening sir I am Dr. Praphul Mehta and surgeon by profession I have observed in spite of spending so much money on healthcare but the poor and needy people is not getting the benefit of it for example even after I am working since 20-25 years here but if needy patient or poor patient wants to get cities can done it is not possible in a government hospital here so what will be your plan for healthcare delivery system? I mean my main complaint there are states for example when we were in power in Andhra Pradesh or Tamil Nadu or Karnataka which have a successful public healthcare system it is not impossible in India to run a successful public healthcare system we have Mr. Ashok Delod sitting here when he was Chief Minister of Rajasthan he basically made medical processes and medicines free for poor people in Rajasthan it can be done but it all depends it all depends on your priorities healthcare should be the priority because good health is a good nation absolutely I fundamentally believe that healthcare education and the third I believe that India is facing three problems one is a healthcare problem two is an education problem and three is a jobs problem and the job problem is the biggest problem of all of them and I'd like to say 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 shocking statistic China 24 hours 50,000 युवाओं को रोज़गार देता है 24 hours 50,000 नए युवाओं को चाइना में जॉब मिलता है आपके हाथ में सेलफोन है इसके पीज़े Made in China लिखा है और इभी इनकी शुरूवात हुई तो ये अभी बहुत सारी Industries में Dominate करेंगो मुकाबला हमारा उनके साथ है हमारा मुकाबला France, Germany के साथ नहीं चाइना के अबादी हमारी अबादी एक जैसी है ये दोनों देश तेजी से बढ़ रहे हैं चाइना 24 घंटे में पचास हजार युवाओं को रोजगार देता है आप गैस कर सकते हिंदुस्तान कितने को देता है 450 चाइना 50,000 एन इंडिया 450 मतलब पूरे हिंदुस्तान में 24 घंटे में इस कमरे का आधा कर दो 12-13 120-130 करोड कदेश है इतने लोगों रोजणा नंता है 24 घंटे में इस इंडिया रियालिटी आप 9% ग्रोथ की बात करो 7% की बात करो 6% की बात करो बट रियालिटी इस 450 लोगों को युवाओं को हम जॉब दे रहे हैं और जॉब कहां से आईगी जॉब स्मॉल और मीडियम बिजनिसे से आईगी जो आपकी स्पेशालिटी है गुजरात की स्पेशालिटी है अगर कोई इस बात को समझता है आप लोग समझते हो पट करेंटली इंडिया इस नॉट कंपीटिंग विद चाइने हम बोल सकते हैं बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है बट अगर आप मार्केट में जाएंगे आपको मेड इन इंडिया नहीं मिलता है आपको मेड इन चाइना मिलता है और इस बात को अग्रेसिवली बदलना है देश का जो फोकस है वो गलत जगह पर है देश का फोकस जैसे आपने दिखाया था सफेद करांती पे सेंट परसेंट फोकस जब हरी करांती हुई थी सेंट परसेंट फोकस देश को आज सेंट परसेंट फोकस नॉट नाइंटी नाइन परसेंट 100% jobs पर डालना है और गुजरात को 100% jobs पर डालना है क्यों मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि 450-24 गंटे में साल में 1 लाख बाकी जो युवा है उनमें गुस्सा बढ़ रहा है आस्ते आस्ते उनमें गुस्सा बढ़ रहा है और अगर आप उनको future नहीं देंगे अगर हम उनको future नहीं देंगे देश में serious problem आने वाली तो ये main issue है main सवाल है कि हिंदुस्तान अपने युवाओं को आने वाले 5-10-15 साल में रोजगार कैसे देगा और इस question को आप आगे ले जाना चाहते है तो हिंदुस्तान चाइना के साथ competition कैसे करेगा और कैसे जीतेगा ये सवाल है और मैं आपको ये भी कह सकता हूँ अगर चाइना 50,000 युवाओं को 24 गंटे में job देता है तो हम 70,000 को दे सकते हैं असानी से मगर focus की जरुवत है आज हमारा focus पचास चीदों में है single focus होना चाहिए कि हमारा चाइना के साथ कैसे competition होगा यहाँ पे 50,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, पूरा सबसे अमीर लोगों को पूरा का पूरा बैंक का पैसा मिलता है ठीक है और जो जॉब क्रियेटर्स हैं जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री चलाते हैं आप जैसे आपको 9000, 10,000, 50,000 क्रोड का बैंक लोड नहीं मिलता है पचास क्रोड भी नहीं मिलता है बड़ जॉब कौन क्रियेट करता है जो आप क्रियेट करते हो जॉब स्मॉल और मीडियम बिजनस करता है कुछी दिन पहले मेरा discussion हुआ था तक्रीबन small and medium businesses तक्रीबन 50% job create करते हैं और उनको bank कोई पैसा नहीं मिलता है यह पूरा जो restructuring हो रहा है पिछले साल में एक लाग 30,000 करोड रुपए माफ किया अभी फिर से announce किया और इसके बाद फिर से होगा तक्रीबन 6,000,000 करोड रुपए माफ होंगे और वो आपके नहीं होंगे 15 लोगों के होंगे और सीधा सा सवाल है इन 15 लोगों ने हिंदुस्तान को कितनी jobs दी तो अगर आप अगर आपका बैंकिंग सिस्टम इंडुस्री को बढ़ाने का काम कर रहा है तो उसमें jobs की भी accountability होनी चाहिए उनको support मिलना चाहिए जो हिंदुस्तान का problem solve कर रहे है हमारा problem jobs है तो आज कल पूरा का पूरा focus concentrated focus 10-15 लोगों पे हैं और जो हजारों लाकों businessmen है जो काम करते हैं लगे रहते हैं उनको कोई support team मिलते हैं तो ये भी थोड़ा change करना है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि जो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी industries हैं उन पे कोई focus नहीं होना चाहिए अगर मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि अगर आप 15 लोगों पे focus कर रहे हो तो आप small and medium पे भी focus करो 50% उनको तो 50% इनको तो देखो क्या होता है जादू हो जाएगा और वही बात political system में है सीधी बात है अगर आप उन 10-15 लोगों में से हो हो आप प्राइमिनिस्टर ओफिस में जा सकते हो जेटली जी के ओफिस में जा सकते हो किसी भी ओफिस में जा सकते हो मगर अगर आप उन 15 लोगों में से नहीं हो जाके देखो तो political technical system भी बन पड़ा है, financial system भी बन पड़ा है, पूरा का पूरा फाइदा उनी 15 लोगों को मिलता है, और उस basis पे आप job creating नहीं कर सकते हो, simple सी बात है, तो mindset change की जरुवत है, access देनी की जरुवत है, गर्वाजे कोलने की जरुवत है, इसलिए मैं आप से बात कर रहा हूँ, आपने कहा कि आपको बहुत अच्छा लगा, कि कोई आपकी बात सुनने आया है, मैं आपकी बात इसलिए सुनने आया हूँ, क्योंकि एक्चली understanding आप में है, समाज आप लोगों में बिजनस आप चलाते हो, आपकी जो needs, आपकी जो requirements से हो आप समझते हो, मैं नहीं समझता हूँ, तो मैं यहाँ अच्छी सिखने आया हूँ, आपसे सिखने आया हूँ, सुनने आया हूँ. अवे हूँ आमन्त्रन आपीस स्री असोक सुकला जी ने, वापी नवापि, सिरा बाविश मेठा, रार राहिव बावंधिता अर्रा भी इताए।ा आपस्वां वापी। वापी दो शुर्चेल ये को अच्यूराओ क्यों अधने हैं वापी। वापी बाविश प्रफिट्ट बरीजिते नावचेंगा प्रौस्टियों or any other permissions. The laws or rules which are applicable to a 1000-acre company, they are applicable to a 1000-meter plot. Yes. I have to go for environment clearance to Delhi. I have to make a report of four months to six months of environmental change in the surrounding situation. Every area, every rules and regulations made by, I'm sorry to say, maybe it was a congress government but you need to introspect you need to revisit all those rules and regulations sir how much you are prepared to look into I mean you should I mean all very seniors of congress government are sitting here so it's our request from a small scale or a medium scale companies it was well said even BJP ministers here in the same hall many people have witnessed that you need to distinguish between small scale, medium scale and the large scale companies so this is a really big request if you have any ready reactor solutions we are eager to listen about it I feel that the whole thing is the whole focus is on growth if you have a problem 7%, 8%, 6% this is necessary but in addition who has many jobs created small and medium industry are the job creators so you have to have different rules for small and medium industry it goes without saying you cannot you cannot even if you can see GST in GST there is a big company that will be 10, 15, 20 accountants that is one of the biggest problems with GST that is the small and medium businesses so the carve outs have to be made the rules have to be made to make life easier for small and medium businesses strength has to be given to you it has to be mentality has to change mentality has to become in the 70s in the 70s green revolution mentality become self-sufficiency food has to be done mentality has to be job has to be creative now it has to become a national mission it cannot be just that we are going to talk about growth and we will not talk about jobs so it has to become a national mission we have to say in India that we have to compete with the Chinese this is what needs to be done small and medium businesses need to be given a different architecture well that has to be done because we have to compete with these people that would be the that would be how I would think about it this country this country this country you have to focus this country this country will work this country will not be focused this country will not be focused anything will not be done so the country clearly tell us that look here the main problem is jobs here the whole country will be solved and solve this problem it will be competition with China we will fall but if it has not been focused it will not be focused sometimes it will not be focused sometimes sometimes it will not be focused that is mental jump India has to make this people don't understand this this is the 50,000 versus 450 this is a national threat this is a serious problem it has to be addressed and it has to be addressed by the nation by all the politicians from all the parties including Congress BJP everybody you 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 पहले उनका पूछ लेते हैं फिर आपके पास आते हैं नमस्कार मैं अशोक शुकला हूं मैं यहां पे केमिकल की स्मॉल स्केल इंडर्स्टीज है और मैं वापी इंडर्स्टीज एस्सेशन का पास प्रेसिडेंट भी हूँ साथ अमरी प्रॉब्लम है कि गुजरात की जी इडिसी रिलेटेड है यह वापी जी इडिसी में 2000 इंडर्स्टीज काम कर रही है और कुछ 1100 हेक्टर जमीन है और इसका जो मैनेजमेंट स्ट्रक्चर है वो नोटिफाइड डी नोटिफाइड इरिया के माध्यम से होता है और कि अमरी यह जो प्रॉब्लम है यह है कि बाकी लोगों को बाकी मुनिसीपाल्टी को जिल्ला पंचायत को सब को गवर्मेंट की ग्रांट मिलती है दो वापी का एन्यूल टर्नोवर एक लाग करोड रुपिया है मगर हम इतना टेक्स देते है मगर एज मुनिसीपाल्टी फं पिचाते बनी है यह सब उज्योग कर रहे है मगर हमारा जो बेजिक चंसर्न है कि जैसे और मुनिसीपाल्टी को और लोगों को ग्रांट से पैसा मिलता है ऐसा ही वापी जीज पर डिपेंड करता है किस चीज पर डिपेंड जोन जैसे जीए डिए डिशी ने अब हम अभी बी नोटिफाइड एरिया तो हमार एक गवर्निंग बोर्ड में नॉमिनेशन होता है और उस नॉमिनेशन के लोग व्यूंसीपाल्टी क्या फंक्शन करते है मगर हमें कोई मिनसीपाल्टी रिलेटेड ग्रांट टुडेवल डिए इस एरिया जो छोटे लोग जो वर्कर से जो वर्कर की कॉलिन नहीं है वहाँ पर अगर कुछ करना है तो नोटिफाइड एरिया टेक्स एक ही जरिया है और कोई जरिया नहीं है और वो कॉंटम बहुत कम होता है अगेंस मुंसिपल्टी तो जी एस्टी आने के बाद यह नाचुरली चेंज नहीं होगा तो उनका ये जो प्रॉब्लेम है पूरे गुजरत में है मगर मैं वापी की बात कर रहा हूं वैसे ही देखे तो सर यहां पे हमारा सबसे बड़ा समझा है ट्राफिक का रोज 2000 ट्रक आती है 2000 ट्रक यहां से जाती है हमारे पांस GIDC पोली स्टेशन में 20 सल पहले जो स्ट्रे जिसमें अम लोग भी कुछ पैसे डालते हैं अचा पैसे सर्कार कर रहा है तो यह जो मैनेजमेंट स्ट्रक्चर ए ट्राफिक का वह बहुत गड़ाया हुआ है वापी में नोट अनली वापी इन एंटायर एडिया बिकोज ऑफ इस इंडिस्रियलाइशन फ्रॉम उंबरगा है ट्रक आती है जाती है मगर ट्राफिक की समस्या इतनी बड़ी होती है और यह चोटे-चोटे प्रॉब्लम है मगर यह डे-टू-डे में हमें बहुत दर्द होता है जब एक वरकर अपने काम से मोटर फैकल पर गर जा रहा है और किसी ट्रक ने उसको कुछल डाला विकोज जोब भी मिसमेनेजमेंट ट्राफिक का मेनेजमेंट नहीं है तो यह जो चीजे है इसके उपर फोकस करके क्यूंकि जो आपने बता है नेशनल प्रॉब्लम है यह रोजगार का समस्या है या तो जो बड़े नेशनल प्रॉब्लम से उसके उपर तो बहुत बुद्धी पर फिर वह इंप्लिमेंट होगा यह चोटी-चोटी लोगों की समझया है और इस समस्या का अगर समाधन निकाले ने तो भी लोगों में बहुत राती हो और यह चोटे लोगों को भी परिशन करता है जो गाड़ी से चलता है उसको तो बहुत अची सेफ्टी है मगर जो वापी के चोड़के गुजरत के और भी एरिया है इन सब नोटिफाइड एरिया को मुंसिपाल्टी कंसिडर करके वो ग्रांट हमें मिलनी चाहिए ताकि हम यहां पे जो अभी है उसे बेहतर बना सकें ठीक है थैंक यू थैंक यू for the opportunity because मैंने लिस्ट में नाम नहीं दिया था जो जिएस्टी पे जो आपने information दिया जो फर्स पहला question था एक्चली जीएस्टी 2012-13 में कॉंग्रेस लाने वाली थी उस ताइम पे तीन या चार स्टेट थे जिन्नोंने इसमें रोडा डाला उसमें गुजरात भी था अभी जब ये जीएस्टी पर्लिमेंट में पास वा गॉंग्रेस का राज्यसवा में बहुमत भी था या जो भी वोट्स थे एहमत पटिल जी बेख़े हैं जो कि आपके सब manage करते हैं राज्यसवा गरेदो उस ताइम पे गॉंग्रेस ने जो भी इसमें सुदार आना चाहि क्या उस पे जो आपने जो विचार रखे उस पे भी काम हो रहा है वो थोड़ा सो में जानना चाहता हूँ हाँ जेनरली कॉंग्रिस की जो गवर्मेंट्स होती है वो जेनरली पब्लिक सेक्टर एजुकेशन हेल्थ केर में जादा फोकुस देती है जेनरल नॉर्मली ये होता है जी एस टी में हमने रोकने की कोशिश की बट जी एस टी में एक इन्वाइरमेंट भी ऐसा क्रियेट किया गया कि जी एस टी डेश के लिए बिलकुल जरूरी है और हमने रिजिस्ट काफी किया क्योंकि हमें फ्रेंकली मैं आपको बताओं तो उनका डिजाइन उनके डिजाइन में जो प्रॉब्लम्स थी वो हमें दिख रही थी और हम उनको भी कह रहे थे इंटर्नल ही हमारी बात्चीत हो रही थी कि इससे डैमेज होगा मगर पॉलिटिक्स में ऐसा टाइम आया कि देश का मूट था कि जी एस टी होनी चाहिए और उस सिचुएशन में पिर हमने का ठीक है अगर आप बिलकुल एकसेप्टी नहीं कर रहे हो तो पिर करिए तो वो हमने काफी मतलब प्रेशर काउंटर किया आपको याद होगा कॉंग्रेस जी एस टी रोक रही है कॉंग्रेस जी एस टी रोक रही है तो अगर अगर दूसरा वियकती नहीं करना चाहत है अगर दूसरे वियकती की अप्रोच बात करने की नहीं है तो हम तीं चार बार बोल सकते हैं पांच बार बोल सकते हैं बट फिर छर्ती बार वह तो सरकार चलाते हैं Literally in the end is that decision but it is not that we didn't try to resist GST we tried very hard to resist GST we made it very clear when M.A.G. is sitting here we made it very clear that ये चलेगा नहीं the forcibly eventually अंत में वो forcibly basically पास कर दिया अब मैं आमंत्रित करूंगा Sohail Patil को अपना अगला प्रस्टन लेके आए Good evening sir Good evening I am a small business man from Wapi Sir, straight away from my mind do you think bullet train is feasible मैंने छोट ऐसा question भी प्रिपार किया था there are like Now you've asked me you've asked me a tricky question I'll is it feasible Yes, is it feasible do you think so See priority के बात होती है कुछ साल पहले ये ये बातचीत मैं महन सिंग जी के यहां गया था मैंने उन से ये सवाल पूचा था कि what do you think Japan काफी pressure डाल रहा था GST करवान ये सोरी bullet train bullet train इंडिया में लाने का उनका उनका दूसरा problem है उनका banking का problem है उनका jobs का problem है तो वो चाहते हैं वो चाहते हैं कि उनकी bullet train इंडिया में आए वो अलग बात है ये ही बात हमारे टाइम उठी थी basically bullet train is 1 lakh crores हिंडुस्तान का railway budget आप जानते हैं कोई जानता है हिंडुस्तान का railway budget I think about 90 90,000 about 1 lakh 1 lakh crore मतलब आप हिंडुस्तान का पूरा railway budget एक bullet train में डाल रहे है कहते हैं कि भाई देखो loan बहुत अच्छे rate पे मिल रहा है उस ही है मगर 1 lakh crore रुपए आपको वापस तो देने पढ़ेंगे एक साल का railway budget वापस तो देना पढ़ेगा तो ये मैंने मनमोन सिंग चीज से पूचा था कि ये bullet train के बारे में आप क्या सोचते हैं उनका जवाब सिंपल था उन्होंने का राहुल अगर ही हमें 1 lakh crore रुपए देना चाहते हैं हमारी priority freight corridor है मतलब जो freight गूमता है हिंदुस्तान में उसके लिए एक special corridor हमें बनाना है इनका पैसा लेके हम freight corridor बना देंगे उससे इंदुस्तान को बहुत ज़्यादा फाइदा होगा freight corridor से bullet train से तो बहुत ज़्यादा फाइदा होगा 2016 में railways का एक निया record तूटा आप जानतें कौन सा accident का 200 लोग पहली बार 10-15 साल में इतने लोगों की बृत्य हुई तो सवाल यह नहीं है कि bullet train is feasible or not सवाल यह है कि आपकी priority क्या है bullet train का replacement indigo airlines, go air jet airways जो उनका basic ticket cost आएगा 5000 रुपय का आएगा 6000 रुपय का आएगा वो तो आपका aircraft का ticket का price है उसमें दिन में कितने लोग चलेंगे 1000, 5000, 7000 अगर मेरी choice होती तो मैं एक लाग करोड लेकर हिंदुस्तान के पूरे railway system का maintenance करवा के safety record तो तो real question is not whether it is feasible or not real question is you got different challenges which is important for me safety of my passengers is important अच्छा सैं पिट्रोडया ने मुझे बहुत अच्छी बात बोली या आप एक ट्रेन को 400 km प्रती घंटा चला सकते हो या फिर आप हर ट्रेन को 30 km और तेज चला सकते हो तो अगर आपने tracks को reinforce कर दिया तो हिंदुस्तान की हर ट्रेन bullet train तो नहीं बनेगी वगर अगर आज 100 पर चल रही है वो 130 पर चल जाएगी पूरी सब की सब train है तो priority पे depend करता है मोधी जी ने स्वयम कहा पता नहीं आपने उनका वीडियो देखा है train पर कोई चलेगा नहीं सोच बड़ी होनी चाहिए उन्हें बोला मैं आप चाहते हो तो मैं अपने Twitter पर उनका वो लगा दूँगा वीडियो लगा दूँगा सोच बड़ी होनी चाहिए निशान होना चाहिए देश की स्ट्रेंथ की निशान होनी चाहिए और मेरा कहना है कि देश की स्ट्रेंथ का निशान बुलिट ट्रेंथ हो जी नहीं सकता क्योंकि that is made in Japan that is not made in India तो अगर हम जपान से उठाके बुलिट ट्रेंथ यहां लाएंगे तो वो इंडिया की स्ट्रेंथ नहीं होगी वो जपैन की स्ट्रेंथ होगी मेरे लिए इंडिया की स्ट्रेंथ यह हो सकती है कि एक साल में हमारे पुरे रेलवे सिस्टम में किसी की मृत्य नहीं होई वो इंडिया की स्ट्रेंथ है और यह आइडिया की हमारा railway system कि strengths नहीं है अच्छा नहीं यह भी गलत है दुनिया का सबसे बड़ा railway system है कम से कम पैसे में हिंदुस्तान का चक्कर लगा सकते हैं लोग तो इसमें भी strengths है इसको appreciate करिए और इसको और strengthen कीजिए तो that is thinking is slightly different उसमें भी merit हो सकता है मगर मेरी मेरी thinking थोड़ी अलग है thank you अजना सवाद नो छलो प्रस्ट न पुछवा माटे हूँ प्रोपेसर बहादेव देशाई रिए अच्छा वह उपर भी थोड़ा complaint आ दिये अच्छा उपर से भी एक उपर से पूछले नमस्कार सुना ही दे रहा है गुजराद के आवाज पूरी दुनिया में सुना ही देती है आपके एफ यक्ति ने अंग्रेजों को भगा दिया और शायद मुझे लगता है महिलाएं बहुत कम हैं तो महिलाओं से संबंदित कुछ क्वेशन यहां कम आएंगे GST, ट्रेन यह सब थोड़ा ज़्यादा चलेगा मैं उससे हटके एक छोटा सा प्रेशन मेरा है वो में रखना चाहूँगी हमारी संस्था यहां वापी में प्रॉल शिक्षा पर काम कर रही है और वापी में हम लोग 7-8 सेंटर यहां चला रहे हैं वापी में काफी लोग जानते हैं हमें मुस्कान नाम से और जगे जगे हम उन औरतों को पढ़ाते हैं कि जिन लोग ने लाइफ में कभी पैंसिल नहीं पकड़ी स्कूल तो बहुत दूर की बात है और हम लोग ने उने पैंसिल पकड़ने से लेकर इतना साक्षर कर दिया है कुछ 3-4 साल में कि वो कहीं कुछ भी लिखा है वो पढ़ लेती है उनकी daily needs जो है वो पूरी कर लेती है लेकिन मेरा question कुछ अलग है जब आप लोग कोई भी सत्ता में रहे आप रहें कोई भी दल रहे आप लोग जो schemes चलाते है major schemes होती है गरीबों के लिए बेरोजगारों के लिए मानते हैं आप इस बात को कि जो भी scheme होती है वो गरीब और बेरोजगारों के लिए होती है लेकिन उन scheme को कोई भी सत्ता में आता है कोई भी चला जाता है क्योंकि वो हमारा सबसे वरा voter bank है गरीब और वेरोजगार उनी से मिलता है इसलिए उनके लिए maximum scheme चलती है उन scheme का कितना फाइदा उन गरीबों तक मिल रहा है वो लोग कितना उस चीज का फाइदा उठा पा रहे है उन schemes का मैं आपसे सिर्फ उसका छोटा सा आकड़ा जानना चाहूँगी क्योंकि हम लोग जमीन से लगके काम कर रहे हैं काफी सालों से तो जो परेशानिया हम देख रहे हैं गरीबों को हो रही है तो आप लोगों तक क्या आकड़े पहुंचते हैं मैं वो आकड़ा सिर्फ जानना चाहती हूँ मैं आपको broad level पर बता देता हूँ जो मन्रेगा जो प्रोग्राम था जब वो लागू हुआ था जब वो चल रहा था बहुत लोगों ने complaint की थी कि ये charity का प्रोग्राम है इसको बंद कर देना चाहिए और मन्रेगा से हिंदुस्तान में documented fact है की करोणों लोगों को करोणों लोगों को documented है की करोणों लोगों को नारेगा के थूँ काम मिला पैसा मिला 2014 के बाद एक economist आए मेरे पास और मुझे कहते हैं राहुल जी मैं नारेगा के एगेंस था मगर बहुत अजीब सी बात है मैंने का क्या उसने का मैं हिंदुस्तान की growth को analyze कर रहा था और मुझे देखने को मिला कि UPA की समय हिंदुस्तान की जो economic growth थी सच्ची growth हिंदुस्तान के गाउं में हुई और गाउं में growth कैसे हुई गाउं में growth नारेगा के मादियम से हुई कैसे हुई वो भी आपको बता देता हूँ नारेगा का पैसा गरीबों के पास गया गरीबों ने products करीदना शुरू किया rural economy fire हुई start हुई और जबरदस्त फाइदा गरीबों को मिला UPA के समय 20 million people were taken out of poverty every year, it's a documented fact this is not an invention तो अगर आप program को चलाएंगे effectively सोच कर चलाएंगे program जबरदस्त impact दे सकता है आप महिलाओ की बात कर रही है मैं आपको self-help group का जो program है उसके बारे में बताता हूँ आप आंध्रा चले जाएए त्यलंगाना चले जाएए केरला, करनाटक, महराष्टा कहीं भी चले जाएए करोणों महिलाओं को self-help groups के तुरू bank से जोड़ा है उनकी जिंदगी बदल गई और उत्तर प्रदेश में मैंने ये काम किया है और मैंने अपनी आँखों से देखा है कि अगर आप महिला को bank से जोड़े वो छोटा सा business चालू करे उनकी जिंदगी बदल जाते है घर बदल जाता है completely तो ये नहीं है कि program चलता नहीं ये मैं आपकी बात जरूर मानता हूँ कि अगर 100% पर चलना चाहिए नॉर्मली हिंदुस्तान में 100% पर नहीं चलेगा वो 65-70% पर चलेगा ये है और उसमें fine tuning करने की जरूरत होती है मगर broadly आप ठीक है right to information गुजरात में नहीं चलता है और कभी Manrega very powerful program Aadhar very powerful program but again problematic it can be problematic depending how you think about it so broadly ये बोलना कि वही program चलता ही नहीं है that is also not correct to say that program is perfect that is also not correct but सरकार का काम होता है to run a program, take feedback listen test it keep it going so I think it is a it is a mixed result Professor Mahadabhai देशाए please हाँ नमस्कर रहुल जी आपको मेरा वंदन और अभीनंदन अभीनंदन इसलिए कि जो सबसे जवाबदार राष्ट का व्यक्ति है वो जादा विदेश में रहता है और बाकी के शमय में इलेक्शन में रहता है आप इलेक्शन में होने के बाद भी राई बरेली के दर्द को पहचानने के लिए चले गई इसलिए मेरा अभीनंदन I am Professor Mahadir Deshaai I am a Vice President of All India Federation of University and College Teacher Association जो साथ लाख अध्याबगों का Union है और उसका जो दर्द है ये साथ लाख अध्याबगों का अगर आपकी अनुमती हो तो मैं राइटिंग में ये भी देना चाहता हूँ वो बुलता हूँ सबसे ज्यादा प्राइवेटाइजेशन का प्राउब्लेम है गुजरात में आज अन्दाजीत पचास के नस्दिक जो इनुवर्सिटी है इसमें से ग्रांटीन एड अनली सेवन्टीन है तो अभी अभी जो हमको प्राउब्लेम एक गंटे पहले मिला दिल्लीशे वो मैं बताना चाहता हूँ वीगा वाइस प्रेसिडेंट मेरे पे मेल आया सेवन पे कमिशन सेंट्रल गवर्मेंट ने बहुत हमारा जंतर मंतर पे 6 बार 8 बार प्रोडेस प्रोग्राम हुआ फिर उसको एक्सेप्ट किया लेकिन उसमें क्या लॉलीपॉप दी वो मैं आपको बताना चाहता दूँ पताइए आज तक 2014 तक जब सेंट्रल में गवर्मेंट थी आज तक हमारा जो financial structure है college higher education का उसका 80% UGC देती थी और 20% state government देती थी अभी जो finance minister है उसने ऐसा बताया है कि अभी 50 तका ही central government देगी और 50 तका हिस्षा वो state को निभाना पड़ेगा तो ये बात तो ऐसी होगी कि on paper कल newspaper में आएगा कि अध्यपको को 7 पे commission में इतना तगड़ा पगार मिलेगा लेकिन अंदर की बात अलग है कि 50 तका ही central देगी और अब सबसे ज़्यादा मैं खत्रा देखता हूँ education system पे वो autonomous का है गुजरात में भी भरत भई को तो मालूम है कि गुजरात की जो state government है उसने 2015-31 March Congress के प्रतिनीदी को confidence में लेने बावजुद एक act पास किया Higher Education Council Act और ये act की जो कलम में है वो पूरे गुजरात के Higher Education System से स्वायत नाबूत कर देगी तो गुजरात के 5000 अध्यापक और पुरे देश के 7000 अध्यापक आप से उमीद लगाए बैठे है जो हमारे pending problem है वो pending problem के बाले में हम तो आपको सुपकामना देते है के 2017 में गुजरात में आपकी government आए और 2019 में भी Central में आपकी government आए और अगर आपकी government आए तो हमारा जो गर्द है 7 लाख अध्यापक ओका और गुजरात के आपको पता ने सहथ पता होगा गुजरात में 400 अध्यापक 25 साल से part-time है राहुल जी उसका qualification UGC के मताबिक है PhD है अध्यापक सहायक है PhD है तो मैं आपको ये प्रिटन में दे दीजी अच्छा भाई ये लाज्स सवाल अवे एक प्रस्टन छेल लो अच्छा प्रस्टन आई वाज्याँ सवार सुदी आपड़ा दी पतेम न थी जांके ने राहुल जीनी भी परिश्टिता में समझी सको ये सवार ना ड्राइबलरी जही ने पाच्छो ये आओ नहीं थी नमस्त्रे मैं साब आपसे तीन सवाल छोटे से पूछने जाता हूं मैं एक बात तो पहली मेरी बात बताना चाहता हूं कि मेरा नम डिपक परमार है और पेसे से मैं कॉलमिस्ट हूँ, अखबारों में लिखता हूँ और सोचल एक्टिविस्ट हूँ मैं यह पुछना चाहता हूँ कि जारखन में पिछले दिन में एक बच्ची की महुत होगे भूक मेरे से उसमें तपास में ऐसा बाहर में आया कि विस्तार के जो लोग थे, वो पिछड़े लोग मिड़े मिल के उपर ही निरबर थे और उसमें दिवाली की छुटी होने के वज़े से वो बच्चे को खाना नहीं मिल पाया मैं आपसे यह कुछना चाहता हूँ कि केंद्रम अगर आप सरकार में आते हैं तो दिवाली की छुटियों और गर्मी की छुटियों में आप मिड़े मिल चालू रखने का सोचेंगे और तूसरी बात अभी आप गुजरात में विदान सभा की चुनाव चल रहे हैं बाजपा विकास का मुद्दे से चल रहे हैं आप नव सर्जन की मुद्दे से चल रहे हैं मैं आप से ये रिक्वेस्ट करना जाता हूँ से वगर राज्यों में आप सत्ता में आते हैं तो उत्तर गुजरात और सवरास्त से हज्जारों दलित विस्तपित होके गांधी नगर रमदावत में रह रहे हैं और उसके बारे में वो इतनी बुरी तरह से जीते हैं उनके पास बच्चे पढ़ने के लिए कोई योज़ता नहीं है रोजगारे नहीं है और उनको वापस स्थापित करने के लिए पुनरवसंद के लिए भी कोई योज़ना नहीं है आपके सरकार अगर गुजरात में आती हो तो इसके बारे में आप क्या सोचेंगे मैं पूछना चाहता हूँ तो जो आपने हमारा हमारा सिस्टम है कॉंग्रेस पार्टी में हर स्टेट में और नाशनल लेबल पे भी चुनाओ होने से पहले हमारा इंटरनल डिसकॉशन होता है और जो स्टेक होल्डर हैं हमारे उनसे भी हम बाचीत करते हैं और उसके बेसिस पे हमारा प्लान बनता है अगरускॉशन की बात होती है तो फिर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनता है तो उस प्रोग्राम में ऐसी बातें उठेंगी हमारी जनेरल पोजिशन ये है कि जो समाज के कमजोर लोग है चाहें वो दलित हो, आदिवासी हो, उनके लिए उनकी रक्षा होनी चाहिए, उनके फ्यूचर की भी रक्षा होनी चाहिए, तो ये सवाल हम उठाएंगे, और अपने मैनिफेस्टों में इनको डालने की कोशिश करेंगे, जो आपने मिड़ी मील की बात की, ये अलग-अलग जो प्र करीब लोगों को प्रोटेक्शन देने का है, इस बात को हम कंसिडर कर सकते हैं, देख सकते हैं, अनलाइज कर सकते हैं, कि चुट्टी पे हम मिड़ी मील दें या ना दें, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कही आ जा सकता है, इसको हम एसेस कर सकते हैं, अनलाइज कर सकते ह है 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 बहुत है है आपका इनके बाद आप से कर लेंगे है आप यहां आजाएए आप मुझे डारेक्ली पूछ लें हाँ बताएए है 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 यह यह गुजरात में जो हमारी टीम आएगी मगर हमारी कोशिश होगी कि आपके हम जिन्दगी सिंप्लिफाइ करें आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद मैं आप से बात कर लूँगा भी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहिन थैंक यू बहुत धन्यवाद मन्नीवाद समणवाईवा उँ गुजरात ना प्रभारी श्री असोग गेलों ती गिन्दगी अबार मानुचु आपना गुजरात ना प्रमुख यहाँ बरस्ति सौलंगी नों भी आपार मानुचु अने आप सव जे सांची थी अमने समधिडा आप सवे जे इकडरा राइकी जे सांची राइकी अमाटे वापी ना सर्वे दॉक्टर, एंजिनियर अने इंडेस्ट्रियलिस अने इंट्रिलेक्च्छलों आपर मानुचु थैंक यू